नमस्कार, आप सभी को जय जय सिया राम। नवग्रह मंडल कैसे बनाएं, इसी विषय पर आज का यह वीडियो है। जब आप अनुष्ठान करते हैं अथवा करवाते हैं तो नवग्रहों की स्थापना के लिए जिस पीठ का निर्माण किया जाता है उसे हम नवग्रह मंडल कहते हैं। शास्त्रों के अनुसार कई प्रकार से हम नवग्रह बना सकते हैं। तो अगर आप चाहेंगे तो हम सूर्य 4-5 प्रकार से बनाकर आपको दिखाएंगे, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, इसी प्रकार से हर एक ग्रह हम अलग से बना करके आपको एक अलग वीडियो ही प्रस्तुत करेंगे। परंतु अभी सहज रूप से और सरल रूप से किस प्रकार से नवग्रह बना करके स्थापन करें उस पर, यही हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो आशा करते हैं हम कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा। अपने मनोभाव प्रकट करने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक अवश्य करें। तो चलिए हम यह वीडियो आरंभ करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले आपको नवग्रह बनाने के लिए एक चौकी की आवश्यकता पड़ेगी। चौकी में आप उसके अनुरूप कपड़ा बांध लें, संभवतः हो सके तो सफ़ेद बांधें। सफ़ेद में क्या होता है, उभार जो है अधिक दिखता है। तत्पश्चात ये 5 रंग के चावलों की आवश्यकता पड़ेगी। मैंने छोटी छोटी कटोरी में रख के आपको दिखाने के लिए लिया हुआ है, आपको अधिक अधिक मात्रा में लगेगा। तो पीला, हरा, सफ़ेद, लाल और काला। काला जो है ना वो राहु, शनि, केतु बनाने के लिए लगेगा। तो सबसे पहले आपको इन चीज़ों की व्यवस्था कर लेनी है और चौकी में कपड़ा बांध के रखना है। चौकी अनुरूप रखनी है, नवग्रह बनाने के उसके अनुरूप ही चौकी होनी चाहिए। तो चलिए हम आरंभ करते हैं नवग्रह बनाना। चौकी में कपड़ा बांध करने के हमने तैयार कर लिया है। अब इसमें सबसे पहले नवग्रहों में हम बनाएंगे, सूर्य से आरंभ करेंगे। सूर्य से इसलिए आरंभ करेंगे, जब बीच में सूर्य आ जाएगा तो आपको हर ग्रह के लिए कितनी जगह छोड़नी है और परिधि के लिए कितनी जगह छोड़नी है, इसका परिमाण आपको प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले जो है ना आपको रंगों का चुनाव करना है। सूर्य जो बनाना है वो अधिकतर बनाना है लाल या पीले चावल से। तो हम यहाँ मध्य में एकदम, आप चौकी का देख लीजिएगा कहाँ मध्य आ रहा है, किस प्रकार से अंदाज़ा आप जब लगा लेंगे तो इस प्रकार से मध्य में हम थोड़ा सा चावल का पुंज रख करके इसी पुंज को इसी प्रकार से थोड़ा सा वृत्त के आकार में लेंगे, गोलाई के आकार में लेंगे। इससे क्या होगा कि हमको जगह बन जाएगी। ये देखिए, इस तरह से जगह हमारे लिए बन गई है।
इस प्रकार से आप थोड़ी जगह बनाइए और अंदर जो है पीले रंग का चावल आप इस प्रकार से भर दीजिए। चावल को थोड़ा हल्का सा ऐसा प्रेस कर देंगे अर्थात दबा देंगे तो वो बराबर बैठ जाएगा। इसके बाद जो है यही जो पीला चावल है इसको थोड़ा सा इधर ऐसा रख लेंगे। जैसे हमने अष्टदल बनाया था ना, उसी प्रकार से हम जो है सूर्य के लिए ये रख लेंगे, क्योंकि सूर्य की रश्मियाँ अर्थात किरण हमको बनानी है। तो इस प्रकार से आप ये कर लीजिए, अथवा अब यहाँ भी आप चाहें तो पीला रख सकते हैं, आप चाहें तो हरा भी रख सकते हैं, है ना, आप चाहें तो लाल भी रख सकते हैं। मेरा विचार है पीला रखने का, तो मैं यहाँ जो है पीला ही रखूँगा। तो इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा आप जो है, मैंने थोड़ा अधिक ले लिया है, परंतु आप थोड़े थोड़े से इसको आरंभ करें। ये देखिए इस प्रकार से अब जो है बना लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा बीच में जगह बना लीजिए। बीच में जगह इस तरह करने से क्या होता है, चावल जो है बराबर जो है इस तरह फैल जाता है। अब इसी को अपनी कनिष्ठिका के माध्यम से इस प्रकार से तर्जनी और कनिष्ठिका का सहारा लेते हुए आपको इस प्रकार से आप जो है इसको हल्का हल्का एकदम किनारी जब बना देंगे तो बड़ा ही सुंदर और रोचक दिखने लगेगा। उंगली को आपको थोड़ा सा ट्रेंड करना पड़ेगा, हाथ आपका हिलना नहीं चाहिए और प्रयास कीजिए कि दोनों हाथ की उंगलियों का आप उपयोग कर सकें। इससे क्या होगा, अगर आपका एक हाथ बिजी है अथवा नहीं पहुंच पा रहा है तो आप दूसरे हाथ से भी कार्य कर सकेंगे। अगर आपको यहाँ कहीं गड़बड़ी लग रही है तो इस प्रकार से फिर आप इसको हल्का हल्का सा बीच में गोलाई का आकार दे करके फिर से संभाल सकते हैं चावल को। ये इस प्रकार से, जैसे कि ये थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है तो इसको हमने संभाल लिया।
और भी अगर कोई गड़बड़ लग रहा है, जैसे हल्का ये लग रहा है, इसको हमने, तो ये आप जब अभ्यास करेंगे तो आपको बढ़िया एकदम लगातार आ जाएगा। अब आप चाहें तो इसमें जो है लाल चावल भर सकते हैं, हरा चावल भर सकते हैं, जो आपका पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें भर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें, सूर्य है, सूर्य के लिए लाल रंग का उपयोग करना चाहिए। सूर्य लाल में होता है, पीले में भी होता है, परंतु लाल रंग का उपयोग अवश्य होना चाहिए। संभवतः हो सके तो अधिक से अधिक कर लेना चाहिए। हमने दोनों में इसलिए लिया है लाल पीला क्योंकि देखने में थोड़ा सा अधिक मनमोहक लग रहा है। इस प्रकार से आप जो है सूर्य बना सकते हैं। अब जो है मंगल बनाने के लिए अथवा चंद्र बनाने के लिए हम चंद्र बना लेते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ चावल रखें, एकदम चावल इस प्रकार से ही रखें। और ये देखिए कनिष्ठिका के माध्यम से इस प्रकार से आप द्वितीया के चंद्रमा का आकार देंगे। आप चाहें तो पूर्ण गोला भी रख सकते हैं, परंतु द्वितीया का चंद्रमा जो है, द्वितीया है, चतुर्थी है, इन दो चंद्रमाओं की ही पूजा की जाती है। द्वितीया के चंद्रमा की पूजा है और चतुर्थी के चंद्रमा की। इस प्रकार से आप चंद्र का आकार दे सकते हैं। सहजता यही रहेगी कि आप यहीं पास लगातार से शुक्र बनाएं, शुक्र बनाएं और उसी के नीचे आप मंगल बना सकते हैं। जो आपको सरल लगे, सहज लगे, उसी के अनुरूप आपको कार्य करना है। ठीक है, तो आप क्रमबद्ध बनाना चाहते हैं तो क्रमबद्ध बना लीजिए। हम चलिए क्रमबद्ध बना के दिखाते हैं आपको, कोई इसमें कहीं कोई वो नहीं है। मंगल बनाना है तो मंगल बनाने के लिए सबसे पहले बीच में थोड़ा सा चावल रख लीजिए, उसके पश्चात एक किनारे यहाँ रख लीजिए चावल और एक किनारे यहाँ रख लीजिए चावल, और दो पुंज यहाँ रख लीजिए, एक पुंज यहाँ रख लीजिए। ये आपका आ गया त्रिभुज। इस प्रकार से आप फिर इसको संभाल दीजिए। इसमें हम कई प्रकार से बनाते हैं। अगर आप हमको रेगुलर फेसबुक में फॉलो करते हैं तो आप उसमें देखेंगे कि हम जो है कई प्रकार से बना लेते हैं। तो जब आप अभ्यास एक बार आपका हो जाएगा तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिक, मतलब स्वतः ही आपको ये क्रियात्मक विचार आने लगेंगे कि किस प्रकार से आपको बनाना है। तो आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं। और भी कई प्रकार हैं, जैसे कि मैं आपको सहज रूप से बना के दिखाता हूँ। इधर ही मंगल बनाने के लिए इस प्रकार से आपने चावल लिया, दो पुंज रख लिए, ये देखिए, और एक यहाँ रख लिए। ये भी है navgrah के लिए। अब इसमें विशेष लगाने के लिए आप इस प्रकार से यहाँ थोड़ा सा जगह बना दीजिए और इसको जो है दीपक की भांति ये ले लीजिए। इस प्रकार से भी आप जो है मंगल बना सकते हैं। ये थोड़ा सा सही और सरल और साफ़ सुथरा लग रहा है। बीच में चाहे तो आप चावल भर सकते हैं। तो इस प्रकार से भी आप navgrah बनाएंगे। अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं हर एक ग्रह को अलग अलग प्रकार से बनाने का वीडियो मैं आपको दे सकता हूँ। जैसे सूर्य बनाने के 4-5 तरीके हैं, मंगल बनाने के 4-5 तरीके हैं। इसी प्रकार से हर ग्रह को जो है 4-5 तरीकों से बनाया जा सकता है। पुराणांतर में भी जो है इनके स्वरूपों का वर्णन है। जैसे शुक्र के लिए तारे के रूप में भी है, चतुर्भुज के रूप में भी है। इस प्रकार से और भी कई प्रकार से हैं जो शुक्र के लिए है, चंद्रमा के लिए द्वितीया है, चतुर्थी है, और उसमें भी और भी कुछ कलात्मक क्रियाएं हैं, वो भी कर सकते हैं। सूर्य भी हम स्वरूप भी बना सकते हैं सूर्य का। तो अगर आप लोग चाहेंगे तो हम वह भी वीडियो आपको प्रदान करेंगे। इसके लिए आपको नीचे कमेंट में बॉक्स में जा कर के आपको कमेंट करना पड़ेगा कि आप सूर्य के विषय में अलग वीडियो बनाइए, चंद्र के विषय में अलग बनाइए। जब आप की प्रतिक्रिया हम देखेंगे तो अवश्य हम उस विषय पर वीडियो बना देंगे। मंगल बनाने के बाद आपको बुध बनाना चाहिए। तो ये यहाँ आपने थोड़ा सा जो है, आशा करता हूँ आपको दिख रहा होगा, इस प्रकार से थोड़ा सा हरे रंग के चावल का पुंज रखना है। आप चाहें तो लगातार बना सकते हैं, नहीं बना पा रहे हैं तो पहले इसको ही त्रिभुज के आकार में देखिए, दोनों अनामिकाओं कनिष्ठिका को इस प्रकार से जोड़ देंगे, अपने आप वो त्रिभुज के आकार में आ गया है। इस प्रकार से आप माचिस स्केल का भी उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए, इस प्रकार से जो है आप यहाँ पहले छोटा सा त्रिभुज बनाइए एक छोटी सी लाइन के लिए, क्योंकि हमको यहाँ बुध के लिए जो है तीर का निशान बनाना है। तो इस प्रकार से आप ये और थोड़ा सा चावल यहाँ रख दिया। अब इसको आप अपनी कलात्मक ढंग से प्रस्तुत कर लीजिए। ये देखिए, इस प्रकार जो है आप बना सकते हैं। और भी कई प्रकार बनाने के हैं, बाण बनाने के तरीके। मैं अभी भी कह रहा हूँ, आप जब हमें प्रोत्साहित करेंगे, हमारे वीडियो को अधिक देखेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, तो हम आपको अलग अलग प्रकार से navgrah बनाना सिखाएंगे। तो ये हो गया बुध। बुध के बाद गुरु। गुरु के लिए कहीं चतुर्भुज का आया है, कहीं आयताकार का आया है, वर्गाकार और आयताकार दोनों का आया है। इस प्रकार से आप चावल रख लीजिए, छोटे छोटे 3 पुंज रखिए।
उसी के नीचे और 3 पुंज रख लीजिए। इस प्रकार से आप जो है गुरु के लिए स्थान दे सकते हैं। आप जब लगातार अभ्यास करेंगे तो आपकी उंगली जो है बराबर जो है इन सब कामों में अभ्यस्त हो जाएगी। गुरु के लिए आप इस प्रकार का स्थान दे देवें। वर्गाकार में दे सकते हैं, वर्गाकार में दे दीजिए, आयताकार में देना है आयत के आकार में दे दीजिए। यह जो है आपको पुराणों ने छूट दे रखी है। इस प्रकार से बना लेने के बाद अब आप इसमें और सुंदरता लाना चाहते हैं तो लाल रंग के चावल से छोटी सी इसमें परिधि भी दे सकते हैं। मैं नहीं देने वाला, आप यहाँ भी दे सकते हैं, यहाँ भी दे सकते हैं, परंतु मैं नहीं देने वाला क्योंकि मुझे जो है बिना परिधि के ही गुरु अच्छा लगता है। गुरु के पश्चात अपने को शुक्र बनाना है। शुक्र बनाना बहुत ही सरल है। बीच में आपको थोड़ा सा चावल का पुंज रखना है। आप और छोटा रखना चाहें और छोटा रख सकते हैं, कोई समस्या नहीं होगी। इस प्रकार से ध्यान देंगे, इस प्रकार से आप रख लेंगे। उसके पश्चात लगातार ही उसी के ऊपर एक पुंज रख देना है, फिर एक यहाँ, एक उसी के सिधाई में और रख देना है। इस प्रकार से ये पुंज आ गया। इसके नीचे ही एक पुंज ऐसा रख देना है और एक पुंज ऐसा रख देना है। बस यहाँ कहीं कोई विशेष कार्य करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें कलात्मक ये है कि आप यहाँ थोड़ा सा एक बिंदु बनाइए, इस प्रकार से 5 बिंदु तैयार कर लीजिए। बाहरी आवरण में एक मध्य में हो गया। अब आप चाहें तो इसी प्रकार से ये गोलाकार में ही आप इसको रहने देवें। इस प्रकार से धीरे से बाहरी जो चावल है इसको संभालते हुए ये आप चाहें तो इस प्रकार से भी रख सकते हैं और इस प्रकार से थोड़ी सा नुकीलापन दलों में ले आइए, चावल का जो दल आपने बनाया है।
तो इसकी सुंदरता जो है वो और बढ़ जाती है। ये देखिए, अब आप जो है इसमें लाल चावल चाहें लाल चावल भर दें बीच में, हरा चाहें हरा भर दें, जो आपको प्रिय हो। मैं तो इस प्रकार से बीच में हरा भर देता हूँ और आजू बाजू जो है मतलब जो दल बनाए हुए हैं हमने वो लाल रंग से भर देता हूँ। ये इस प्रकार से जो है हमने यहाँ शुक्र बना लिया है। आपको <clears throat> शायद अच्छी तरह से दिख रहा होगा। अब जो है हमको शनि बनाना है, तो शनि के लिए हमको <clears throat> काले चावल की आवश्यकता पड़ेगी। शनि बनाने के भी कई तरीके हैं। पहला तरीका तो आप ये समझिए कि दो चावल इस प्रकार से आप पुंज रख लीजिए। मैं यहाँ आपको एक ही तरीका सिखाने वाला हूँ। आप जब बोलेंगे तो मैं अलग अलग वीडियो इसके विषय में आपको बना दूंगा। धनुष के आकार में है, इसलिए जो है आप इसको इस प्रकार से ध्यान दीजिए। ये बीच में गोला कर लिया आपने और इसको ये कोने से बढ़ाना है, ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार से बढ़ा देंगे और इसको यहाँ इस प्रकार कर देंगे, यहाँ भी इसको इस प्रकार से कोने से बढ़ा देंगे और इस प्रकार से इसको जोड़ देंगे। और फिर इन दोनों को एक लगातार एक सीधी लाइन ऐसा बना देना है। ये इस प्रकार से जोड़ते हुए आप चाहें तो इनको जो है टेढ़ा भी कर सकते हैं बाहर ऊपरी आवरण को। ये देखिए, यहाँ आप चाहें तो ये धनुष के आकार में तो बन ही गया है। ये इस प्रकार से सफ़ेद चावल भर करके और उसी में जो है छोटा छोटा लाल चावल भर देवे। इससे ये जो है देखने में और आकर्षक लगने लगा है। ये इस तरह से आप बढ़िया इसको सुंदर तरीके से बना लेवें। इसके पश्चात आप राहु बनाएंगे। राहु को सूर्य के आकार में लेंगे। कई आकार में मैं राहु बनाता हूँ, परंतु आपको यहाँ जो है सहज रूप से ये देखिए इस प्रकार से आप सूर्य के आकार में जो है बना लीजिए, सूप के आकार में, क्षमा करें, सूप के आकार में।
इस प्रकार से सूप के आकार में आप राहु बना लेवें। और केतु के आकार में जब आप बनाएंगे, झंडा बनाना होता है पताका, तो आप इस प्रकार से पहले तो एक स्तंभ बना लेवें। इस प्रकार से स्तंभ बनाएंगे। स्तंभ बनाने के बाद यहाँ एक पुंज रखेंगे। पुंज रखने के पश्चात जो है इस प्रकार से आप उसको कलात्मक एकदम अपने हिसाब से आपको बना लेना है। बनाने का प्रक्रिया आप देखते रहिए ध्यान से। अगर आपको एक बार में नहीं समझ में आता है तो वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करें, इसके बाद जो है आप उसको आगे की तरफ से देख सकते हैं फिर से। ये इस प्रकार से आप केतु बना सकते हैं। यहाँ आप चाहें तो थोड़ा सा पीला चावल रखते हुए इस प्रकार से, तो ये अपना सहज रूप में ही navgrah बन करके तैयार हो गया। इस प्रकार से navgrah बनाने के बाद आपको परिधि बनानी चाहिए। परिधि के लिए लाल सफ़ेद चावल जो है आप अलग अलग से परिधि दे सकते हैं, मिक्स करके भी दे सकते हैं। मेरे पास जो है इस प्रकार से सभी चावल मिक्स करके रखा हुआ है, तो मैं उसी प्रकार से आप परिधि देने वाला हूँ। तो इस प्रकार से आप ध्यान दीजिए, परिधि बनाने के लिए बहुत ही सहज तरीका है ये। आप अगर दिख रहा है आपको तो आप ध्यान दीजिए। थोड़ा थोड़ा चावल आपको लेना है, पकड़ना है। हाथ को आपको चौकी के इसी प्रकार हल्का दबा के रखेंगे और थोड़ा थोड़ा सा चावल निकालते हुए जो है आपको आगे लेते रहना है। इस प्रकार से आप आगे लेते रहेंगे, हल्का हल्का चावल निकाल के। आपको बाहरी आवरण में संभालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम बढ़िया तरीके से आप बना सकते हैं। ये देखिए, अब आप चाहें तो चौकी को घुमा कर बनाइए। मैं तो वैसे भी चारों तरफ से बना लेता हूँ, मेरे हाथ का अभ्यास है, परंतु आप लोगों के लिए ये देखिए, यहाँ हमारा थोड़ा सा शुक्र जो है बिगड़ गया है, सुधार करके इस प्रकार से यहाँ फिर इसी प्रकार से चावल, हल्का हल्का चावल आपको छोड़ते रहना है। और इसी प्रकार से ये देखिए, आगे अपना हाथ बढ़ाते रहेंगे तो बराबर एकदम बढ़िया। परिधि बनाना आवश्यक होता है, इस बात का ध्यान रखें, तो परिधि आपको अवश्य बनानी चाहिए। जिस प्रकार मनुष्य चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, बिना कपड़ों के उसमें सुंदरता नहीं होती। उसी प्रकार पीठों में परिधि के बिना जो है सुंदरता नहीं आती। इसलिए परिधि जो है बहुत आवश्यक है। परिधि बनाने से जो आपकी पीठ है उसकी सुंदरता बढ़ जाती है। तो आप इस प्रकार से बढ़िया एकदम सहज तरीके से चौकी को प्यार से उठा करके और एकदम हल्के से रखना है। और फिर अंतिम इकाई में भी इसी तरह जो है आपको परिधि का निर्माण कर देना है। ये आपका जो है बन करके तैयार हो गया। अब आप चाहें तो यहाँ भी परिधि दे सकते हैं, परंतु navgrah बनने के बाद अंदर परिधि देना संभव नहीं हो पाता, इसलिए आप चाहें तो हल्दी से परिधि दे सकते हैं। हल्दी को इधर बीच में सूर्य के चारों तरफ लगा दिया, उसके बाद यहाँ से इस प्रकार हल्दी डाल दी, कमल के इस यहाँ से इस प्रकार हल्दी डाल दी, अथवा आप चाहें तो सीधे सीधे हल्दी भी डाल करके, हल्दी है, कुमकुम है, सफ़ेद रोली है, कुछ भी आप ले करके अंदर भी परिधि डाल सकते हैं, परंतु बाहरी आवरण की परिधि आवश्यक है, इसलिए जो है हमने आपको बना करके दिखाई है। आशा करते हैं कि आपको यह जो navgrah का आकार है ये आपको रोचक लगा होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आप और भी navgrah सीखना चाहते हैं, क्योंकि मैं कई प्रकार से बना लेता हूं, तो मैं चाहता हूं कि आप लोग भी सीखें, परंतु ये आप लोगों के प्रोत्साहन के द्वारा ही होगा। जब आप लोग मेरे वीडियो को देखेंगे, प्रोत्साहित देंगे मुझे कमेंट करके, तो मैं जो है इसमें और वीडियो बनाऊंगा। तो आप लोग इसको देख करके अपनी पूजा में सहज रूप से सीख लीजिए। मैं वीडियो में अपना नंबर डाल देता हूं, इसलिए कई पंडितों के मुझे मैसेज आते हैं कि आपने बड़े ही सरल तरीके से समझाया है। तो जो मुझे जानते हैं तो उन्हें तो मुझे बताने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, परंतु जो नहीं जानते हैं वो जो है इस बात को भी स्वीकार कर लेते हैं कि चलो ठीक ठाक बन गया है और सहज रूप से हमको सीखने को प्राप्त हो रहा है। तो आप लोग अधिक से अधिक आप लोग देख लेते हैं तो अपने मित्रों को वीडियो शेयर कीजिए व्हाट्सएप में, फेसबुक में, और उनको बताइए कि यहाँ से आप सीख सकते हो, क्योंकि जिस प्रकार से मैं आपको सिखाता हूँ आप भी किसी को प्रोत्साहित कीजिए तो ये लगातार सबको ही सीख लेंगे। आशा करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आने पर लाइक का बटन अवश्य दबाएँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।